नर्वस टीम इंडिया पर भारी पड़ेगा न्यूजीलैंड, सेमीफाइनल में भारत को हराने वाले दिग्गज की वॉर्निंग। तो दोस्तों क्या है पूरी खबर की जानकारी, क्यों टीम इंडिया पर भारी पड़ सकता है न्यूजीलैंड, सेमीफाइनल में भारत को हराने वाले कौन से दिग्गज कीवी खिलाड़ी ने भारत को वॉर्निंग दी है, दिखाएंगे उनके इस बयान का पूरा वीडियो, साथ ही बताएंगे पूरी खबर। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप भी चाहते हो टीम इंडिया इस वर्ल्ड कप को जीते तो वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों भारत और न्यूजीलैंड के बीच 15 नवंबर को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में वर्ल्ड कप 2023 का सेमीफाइनल खेला जाएगा। ये सेमीफाइनल पिछले वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल का रिपीट ही होगा, लेकिन टीम इंडिया और इसके फैंस को तो यही उम्मीद होगी कि मैच का नतीजा पिछली बार से अलग निकले। 4 साल से भी ज्यादा वक्त के इंतजार के बाद एक बार फिर टीम इंडिया वहीं आकर खड़ी है। एक बार फिर वर्ल्ड कप के लीग स्टेज में दमदार और धमाकेदार प्रदर्शन करते हुए टीम इंडिया ने पॉइंट टेबल में पहला स्थान हासिल किया। एक बार फिर सबसे पहले सेमीफाइनल में एंट्री भी उसने ही मारी और एक बार फिर पहला सेमीफाइनल टीम इंडिया ही खेलेगी। अगर इतना काफी नहीं है तो एक बार फिर टीम इंडिया के सामने न्यूजीलैंड ही होगी, जिसने 4 साल पहले टीम इंडिया का दिल तोड़ा था। उस जीत के एक स्टार ने अब वार्निंग भी दे दी है कि इस बार भी वैसा ही हाल हो सकता है। मैनचेस्टर में 4 साल पहले भारत और न्यूजीलैंड की टीमें वर्ल्ड कप 2019 के सेमीफाइनल में टकराई थी। बारिश के कारण मैच 2 दिन चला था। टीम इंडिया ने पहले गेंदबाजी करते हुए न्यूजीलैंड को सिर्फ 239 रनों पर रोक दिया था। रोहित शर्मा, विराट कोहली, केएल राहुल की फॉर्म को देखकर लग रहा था कि ये लक्ष्य आसानी से हासिल हो जाएगा, लेकिन टीम इंडिया 18 रन से हार गई। उस हार ने हर भारतीय फैन का दिल तोड़ दिया था। न्यूजीलैंड की उस जीत के एक स्टार थे पूर्व बल्लेबाज रॉस टेलर, जिन्होंने मुश्किल हालातों में 74 रनों की बेहतरीन पारी खेली। टेलर इस बार तो कीवी टीम का हिस्सा नहीं है, लेकिन मैदान से बाहर जुबानी हमलों से असर डालने की कोशिश कर रहे हैं। सेमीफाइनल की टक्कर से पहले टेलर ने कहा है कि 2019 के मुकाबले से समानता देखी ही जाएगी, क्योंकि उस वर्ल्ड कप में भी टीम इंडिया दमदार थी और अच्छी फॉर्म में थी, जबकि न्यूजीलैंड किसी तरह सेमीफाइनल में पहुंची थी। टेलर ने इसके बाद टीम इंडिया को चेतावनी दी और बताया कि क्यों न्यूजीलैंड ज्यादा खतरनाक होगी। कीवी दिग्गज ने कहा कि पिछले वर्ल्ड कप की तुलना में इस बार टीम इंडिया ज्यादा दमदार है और घर में वर्ल्ड कप होने के कारण ज्यादा बड़ी दावेदार है। टेलर ने इसके बाद न्यूजीलैंड की खासियत बताते हुए कहा कि जब कीवी टीम के पास खोने को कुछ नहीं होता है तो वो सबसे ज्यादा खतरनाक साबित होती है। उन्होंने साथ ही कहा कि अगर किसी एक टीम के खिलाफ भारत सबसे ज्यादा नर्वस होगा तो वो न्यूजीलैंड ही है। तो दोस्तों इस संबंध में आपका क्या कहना है, आप अपनी राय comment जरूर करें।